सबको मेरा प्रणाम। मेरा नाम रावूरी पद्मश्री है। मैं खम्मम ज़िले के कोणिजर्ला मंडल के जेड पी एच सिंगरायपालम में काम कर रही हूँ। दसवीं कक्षा के छात्रों को धरती के सवाल अंतरिक्ष के जवाब पाठ के तीसरे भाग में स्वागत करती हूँ। पहले दो भागों में हमने एपीजे अब्दुल कलाम जी के समाधान पढ़ लिए हैं और अब अब्दुल कलाम जी के शिष्या अग्निपुत्री टेसी थॉमस जी के परिचय भी जान लिए हैं। अब उन्हीं से साक्षात्कार के द्वारा उनके बारे में जान लेंगे। देखिए बच्चों, आपके किताबों में मैं यानी इंडिया टुडे साप्ताहिक पत्रिका के साक्षात्कारकर्ता पूछ रहा है, प्रश्न पूछ रहे हैं, आप अपने आरंभिक जीवन के बारे में क्या बता सकती हैं? किनसे पूछ रहे हैं? टेसी थॉमस जी से पूछ रहे हैं। आप अपने आरंभिक जीवन, आरंभिक जीवन का मतलब है बाल्यम, बचपन, बचपन के बारे में क्या बता सकती हैं, इस प्रकार पूछे हैं। तो टेसी थॉमस जी बता रहे हैं, मुझे बचपन से ही कुछ अलग करने की चाह थी। मुझे बचपन से ही कुछ अलग करने की चाह थी। అంటే అందరిలాగా కాకుండా ప్రత్యేకంగా ఏదన్నా గొప్పగా సాధించాలని చిన్నప్పటి నుంచి కూడా తనకి చాహ్ కోరికగా ఉండేదట. मैं अंतरिक्ष के सपने देखती थी। हमेशा कौन से सपने देखते थे? देखती थी, अंतरिक्ष के सपने देखती थी। यही कारण रहा कि मैंने गणित और विज्ञान विषय को अपने तन मन में बसा लिया। इसी कारण टेसी थॉमस जी ने बचपन से ही गणित और विज्ञान दो विषयों को अपने तन मन में बसा लिया। तन मन में बसा लेना, इसका अर्थ है जी जान लगाकर पढ़ना, बहुत श्रद्धा से पढ़ना। इसीलिए उन्होंने बचपन से ही गणित यानी मैथ्स और विज्ञान साइंस, इन दोनों सब्जेक्ट्स को खूब ध्यान से पढ़ना शुरू किया। इसमें मेरी पाठशाला अलप्पुझा, यहाँ का अलप्पुझा प्रांत केरला में स्थित थी। देखिए बच्चों, केरला में अलप्पुझा प्रांत डीआरडीओ अब्दुल कलाम के साथ। समझ में आया ना बच्चों? अलप्पुझा डीआरडीओ, ये तो अलप टेसी थॉमस जी के बारे में परिचय। और यहाँ इसमें मेरी पाठशाला, मेरी टेसी थॉमस जी के बारे में यहाँ प्रयुक्त हुआ है मेरी शब्द। टेसी थॉमस जी का पाठशाला कहाँ पर है? अलप्पुझा में। अलप्पुझा तो केरला में स्थित है। और अध्यापकों का बहुत बड़ा योगदान रहा। यहाँ पाठशाला के जो अध्यापक है, अध्यापकों ने भी इन टेसी थॉमस जी को आगे बढ़ने के लिए बहुत प्रेरणा दिए थे। अध्यापकों के सहयोग और सच्ची लगन से सफलता की बुलंदियों को प्राप्त किया जा सकता है। अगर अध्यापकों के सहाय रहे तो कोई भी बच्चा अपने लगन से उन्नति पा सकता है। यानी అధ్యాపकों के ఉపాధ్యాయుల యొక్క సహకారంతో और क्या होना चाहिए? सच्चे लगन, सच्ची लगन। लगन का शब्द का अर्थ है శ్రద్ధ. చక్కటి శ్రద్ధ కూడా ఉంటే విజయము యొక్క ఉన్నత శిఖరాలని అందుకోవచ్చు అని చెప్పేసి అని చెప్తున్నారు. और मैं वही बोली थी आप लोगों से, एपीजे अब्दुल कलाम जी ने भी इस प्रश्न के ना आप छात्र के विकसित भारत को, भारत के स्वप्न साकार करने के करने की दिशा में क्या कर सकते हैं, इस प्रश्न पर के उत्तर में बताए थे। लक्ष्य रखना ही नहीं, लक्ष्य के लिए आवश्यक ज्ञान और अनुभव भी प्राप्त करना चाहिए। इसीलिए यहाँ पर देखिए, टेसी थॉमस जी बचपन से ही अंतरिक्ष के सपने देखती थी। इसीलिए क्या किया, क्या कि उन्होंने बचपन से ही गणित और विज्ञान शास्त्र को अपने तन मन में बसा लिया, यानी ध्यान से पढ़ी। और इसके साथ अलप्पुझा पाठशाला के अध्यापकों ने भी टेसी थॉमस जी को बहुत योगदान दिए थे। इससे उन्होंने सफलता की बुलंदियों को प्राप्त की। अब दूसरा प्रश्न है, जब कभी कोई आपको भारत की प्रथम मिसाइल वुमन और अग्निपुत्री कहते हैं तो आपको कैसा लगता है? जब कभी कोई, ఎప్పుడైనా ఎవరైనా మిమ్మల్ని చూడగానే భారత్కి ప్రథమ్ మిజైల్ ఉమెన్ అని కానీ, ఫస్ట్ మిజైల్ ఉమెన్ అని కానీ, అగ్నిపుత్రి అని కానీ పిలిచినప్పుడు మీకు ఎలా అనిపిస్తుంది?
टेसी जी मुझे बेहद खुशी होती है. బేహద్ అంటే అంతులేనంత ఆనందం, హద్ బేహద్ అది అంతులేనంత ఆనందం కలుగుతుంది. मेरे पास बयान करने के लिए कोई शब्द नहीं है. मेरे पास बयान करने के लिए అంటే ఇది నిరూపించుకో ఇలా అని చెప్పడానికి నా దగ్గర అసలు పదాలే లేవు. కోయి శబ్ద్ నహీ హై. सन 1985 में डीआरडीओ द्वारा देश भर के 10 युवा वैज्ञानिकों को चुना गया. 1985 में डीआरडीओ के द्वारा देश भर దేశం మొత్తం మీద దస్ యువ వైజ్ఞానికో పది మంది యువ వైజ్ఞానికుల్ని చునాగయా ఎంచుకున్నారు. उसमें मेरा नाम भी था. उन दस में से मेरा भी नाम था. उस दिन मेरी खुशी की कोई सीमा नहीं. उस दिन कि मेरी खुशी की ఆ రోజు నా యొక్క ఆనందానికి కోయి సీమా నహి అవధులు లేవు. मानो मेरे सपनों को पंख मिल गए थे. మానో మేరే సపనోं को పంక్ మిల్ గయే తే నా యొక్క కలలకి రెక్కలు వచ్చినట్టుగా అనిపించింది. मैंने अग्नि मिसाइल के अभियान से जुड़कर जो आनंद प्राप्त किया वह सदा याद रहेगा. అగ్ని మిజైల్ యొక్క అది తయారు చేస్తున్నప్పుడు దానికి సంబంధించినటువంటి చేస్తున్నప్పుడు నాకు కలిగినటువంటి ఆనందం సదా యాద్ రహేగా, సదా ఆల్వేస్ ఎప్పుడూ కూడా నాకు గుర్తుంటుంది. और तीसरा प्रश्न है, यहाँ देखिए, प्रश्न पूछने से पहले एक बार टेसी थॉमस जी के बारे में. डॉक्टर टेसी थॉमस अग्निपुत्री, भारत की मिसाइल वुमन, जन्म अप्रैल उन्नीस सौ चौंसठ केरल प्रांत में, पति का नाम सरोज कुमार, शिक्षा बीटेक एमटेक, विद्यालय Thrissur engineering college Calicut, defence institute of advance technology Pune. पुरस्कार उपाधि लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अवार्ड 2012, कल्पना चावला पुरस्कार, सुमन शर्मा पुरस्कार, India Today woman of the year का खिताब 2009 में. प्रसिद्धि मिसाइल वैज्ञानिक, नागरिक नागरिकता सिटीजनशिप भारतीय। संबंधित लेख एपीजे अब्दुल कलाम, अग्नि प्रक्षेपास्त्र, ब्रह्मोस मिसाइल। ओके बच्चों, यहाँ देखिए अलप्पुझा यूनिवर्सिटी ऑफ केरला।
हाँ, और तीसरा प्रश्न देखिए बच्चों, आप अपना आदर्श किसे मानती हैं? यहाँ ये, ये प्रश्न पूछ, ध्यान से देखिए, आप अपना आदर्श किसे मानती हैं? हम भी तो जी, जीवित जीवन में किसी न किसी को तो लक्ष्य मानकर अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं। लक्ष्य मानने से पहले जी, जिस व्यक्ति को हम लक्ष्य मान रहे हैं वह व्यक्ति हमें किसी न किसी प्रकार से आदर्श व्यक्ति होना चाहिए, उन्हीं को हम आदर्श मानते हैं। यहाँ पर टेसी थॉमस जी से पूछ रहे हैं कि आप किसे अपना आदर्श मानती हैं। अब देखिए टेसी जी क्या बता रहे हैं। आज हमारे यहाँ जब भी अंतरिक्ष विज्ञान और मिसाइल की बात की जाती है तो सभी के मस्तिष्क में एक ही नाम गूंजता है। आजकल जब भी हम अंतरिक्ष विज्ञान के बारे में अगर बात करते हैं तो हमारे मस्तिष्क में మన మెదడులో एक ही नाम गूंजता है, ఒకటే పేరు ప్రతిధ్వనిస్తుంది. वह नाम क्या है? एपीजे अब्दुल कलाम। सच्चे अर्थों में वे देश के ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के आदर्श हैं। पूरी दुनिया के आदर्श हैं, केवल हमारे देश के ही नहीं, हमारे भारत देश के लिए ही नहीं, पूरे विश्व के लिए वे आदर्शवान हैं। उन्होंने दुनिया के मानचित्र में भारत को जो स्थान दिलाया है, उन्होंने दुनिया के मानचित्र में वर्ल्ड मैप लो भारत को जो स्थान दिलाया है, భారతదేశానికి ఏ స్థానాన్ని అయితే కల్పించారో उसके लिए भारतवासी उनके ऋणी हैं। हम सब भारतवासी उनके ऋणी हैं। हम यह अनुच्छेद तो पहले भी पढ़ लिए हैं विषय प्रवेश में, फिर भी आप एक बार देख लीजिए। मैं गर्व के साथ कहना चाहती हूँ कि वे मेरे गुरु हैं। गर्व के साथ क्या कहना चाहती हैं? अब्दुल कलाम जी मेरे गुरु हैं, क्योंकि डीआरडीओ में टेसी थॉमस एपीजे अब्दुल कलाम के नेतृत्व में काम कर चुकी हैं। डीआरडीओ में टेसी थॉमस जी और एपीजे अब्दुल कलाम दोनों मिलकर काम करे थे और उनका नेता नेतृत्व कौन करे थे? अब्दुल कलाम जी के नेतृत्व में टेसी थॉमस जी काम कर चुकी हैं। इसीलिए भी उन्हें अब्दुल कलाम जी बहुत पसंद हैं, इसीलिए आदर्श और उनके गुरु भी मानती हैं, वे उनके गुरु भी मानती हैं।
उन्होंने, वे अपने गुरु भी मानती हैं। उन्होंने ही मुझे प्रेरणा के अग्नि पंख दिए हैं। उन्होंने, उन्होंने बोले तो यहाँ पर कौन है? एपीजे अब्दुल कलाम जी ही टेसी थॉमस जी के लिए प्रेरणा, प्रेरणा के अग्नि पंख दिए हैं। अग्नि, अग्नि मिसाइल, अग्नि पांच तैयार करने के लिए जो नेतृत्व टेसी थॉमस जी को मिली हैं। वे महान थे, महान हैं और महान रहेंगे। समझ में आए बच्चों? ये तीन वाक्य भी वर्तमान काल में है, भूतकाल में और भविष्यत काल में। वे महान थे, వారు గొప్పవారు, తే మహాన్ హై ప్రజెంట్ కూడా గొప్పవారే, మహాన్ రహేంగే ఎప్పటికీ కూడా అతను గొప్పవాడిగానే ఉంటారు. అంటే ఇంతకుముందు కూడా ఎప్పటికీ అతను పాతకాలంలో గొప్పవాడే, ప్రజెంట్లో గొప్పవాడే, ఫ్యూచర్లో కూడా ఎప్పటికీ కూడా గొప్పవాడిగానే ఉంటాడు అని తెలియజేయటం కోసం इस प्रकार उन्होंने कहा। वे महान थे, महान हैं और महान रहेंगे। उनकी नेतृत्व क्षमता बेमिसाल है। उनकी नेतृत्व की क्षमता बेमिसाल है। बेमिसाल शब्द का अर्थ है సాటి లేనిది, अद्वितीयम, जिसकी बराबरी का कोई और कोई नहीं, जिसकी బరాబరీ का और कोई नहीं అంటే ఇలాంటి వారు ఇంకొకరు లేరు అని చెప్పడం అనమాట. బేమిసాల్ ఆయన యొక్క నేతృత్వం యొక్క క్షమత ఇంకా ఇంకొకళ్ళకి ఎవరు అలా అంత ఇదిగా ఉండరు, అద్వితీయం ఇంకొకటి లేదు అని చెప్పడం కోసం ఇక్కడ ఆ పదాన్ని వాడటం జరిగింది, బేమిసాల్. उन्हें मैं अपना आदर्श मानने में गर्व अनुभव करती हूँ। उन्हें अब्दुल कलाम जी को मैं अपना आदर्श मानने में गर्व అనుభవ करती हूँ। అతని నా, నా యొక్క ఆదర్శం అని చెప్పుకోవడానికి నేను చాలా గర్వపడుతున్నాను అని చెప్పి చెప్తున్నారు. और आखिरी प्रश्न जो है, बच्चों को आप क्या सुझाव देना चाहती हैं? बच्चों को आप क्या सुझाव, సుझావ్ का अर्थ है సూచనలు. మీరు విద్యార్థులకు ఏం సూచనలు ఇవ్వాలనుకుంటున్నారు? टेसी थॉमस जी, बच्चों से मैं यही कहना चाहती हूँ कि वे जो भी पढ़े ध्यान से पढ़े, वे जो भी पढ़े ध्यान से पढ़े. ఏదైతే చదువుతున్నారో అది శ్రద్ధగా చదవాలి. मेहनत करे, मेहनत करे और लक्ष्य प्राप्त करने तक रुके नहीं.
శ్రమ చేయాలి. లక్ష్యం చేరుకునే వరకు ఎక్కడ ఆగకూడదు. రుక్నా ఆగటం, रुके नहीं. जो उन्हें पसंद है उसमें अपना जी जान लगा दे. వారికి ఏది ఇష్టమైతే పసంద్ ఇష్టం, ఏదైతే ఏ విషయం అయితే ఇష్టం ఉంటుందో ఆ విషయం ఆ యొక్క లక్ష్యాన్ని సాధించడం కోసం జీ జాన్ లగాదే అంటే పూర్తిగా దాన్నే తమ యొక్క లక్ష్యంగా చేసుకొని దానికోసం బాగా కష్టపడి సాధించాలి. कमर कसकर तैयारी करे. कमर कसकर जी जान लगाना, कमर कसकर तैयार करना, ये मुहावरे मुहावरे हैं. కమర్ కస్కర్ తయారీ కరే, నడుము బిగించి తయారవ్వాలి. सफलता अवश्य उनके कदम चूमेगी. ये लक्ष्य जिनमें है उनके कदम సఫలత జరూర్ చూమేగి అంటే తా వాళ్ళ యొక్క పాదాలను తాకుతుంది, విజయం అనేది వాళ్ళ యొక్క పాదాలని తాకుతుంది అని చెప్పడం ఇక్కడ అర్థం. एक बार देखिए बच्चों में कौन से बच्चों के लिए का, क्या सुझाव दिए हैं एक बार देखिए. पहला है जो भी पढ़े ध्यान से पढ़ना है और मेहनत करना है, लक्ष्य प्राप्त करने तक नहीं रुकना है. उन्हें जो विषय पसंद है उसमें अपना जी जान लगाना चाहिए, कमर कसकर तैयारी करना चाहिए. ये प्र, ये पूरे लक्ष्य जिनके पास है उनके लिए तो सफलता अवश्य उनके कदम चूमेगी. अच्छे बात बताए हैं ना। और देखिए यहाँ पर दो प्रश्न दिए गए हैं। बच्चों के लिए टेसी जी का संदेश क्या है? बच्चों के लिए टेसी जी का संदेश क्या है? क्या संदेश दिए हैं टेसी जी बच्चों से? क्या संदेश दिए हैं बच्चों के लिए? टेसी थॉमस का संदेश है कि अभी हमने पढ़े थे ना, वे जो भी पढ़े ध्यान से पढ़े, मेहनत करे और लक्ष्य प्राप्त करने तक रुके नहीं. जो उन्हें पसंद है उसमें अपना जी जान लगाना चाहिए, कमर कसकर तैयारी करना चाहिए, सफलता तब उनके कदम चूमेगी. टेसी जी को अग्निपुत्री क्यों कहा गया होगा? टेसी जी ने అగ్నిపుత్రని ఎందుకన్నారు? रक्षा अनुसंधान और विज्ञान को पुरुषों का क्षेत्र माना जाता है, मगर टेसी थॉमस ने अपनी मेहनत, लगन और दृढ़ निश्चय से पुरुष वर्चस्व वाले क्षेत्र में सफलता के नए शिखर तय किए हैं। थॉमस रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के अग्नि पांच कार्यक्रम की निर्देशिका बनी। उन्होंने देश के किसी मिसाइल प्रोजेक्ट की पहली महिला प्रमुख बनने का गौरव प्राप्त किया।
अग्नि मिसाइल अभियान भी सफल हुआ, इसलिए उनको भारत की प्रथम मिसाइल वुमन और अग्निपुत्री का उपनाम दिया गया। समझ गए ना बच्चों? अब देखिए अभिव्यक्ति अर्धग्राह्यता प्रतिक्रिया। प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एपीजे अब्दुल कलाम जैसे कुछ और महापुरुषों के नाम बताइए। बताइए बच्चों, कुछ और वैज्ञानिकों के नाम। Sir C V Raman, Jagadish Chandra Bose, मालूम है ना बच्चों आपको? और और कुछ नाम आपको मालूम है तो आप लिखिए कुछ महापुरुषों के नाम। एपीजे अब्दुल कलाम और टेसी थॉमस में आपको सबसे अच्छी बात कौन सी लगी और क्यों? दोनों में एक ही जैसे बताइए ना। बच्चों को कड़ी मेहनत करना चाहिए, लक्ष्य प्राप्त करने तक रुकना नहीं। ये पूरे अब्दुल कलाम जी भी वैसे ही बताए और टेसी थॉमस जी भी वैसा ही बताए। आपको आ, क्या अच्छा लगा उसके बारे में आप लिखिए बच्चों। पाठ पढ़िए, अभ्यास कार्य कीजिए। एपीजे अब्दुल कलाम का साक्षात्कार किस किसने लिया था? किसने लिया था बच्चों एपीजे अब्दुल कलाम का साक्षात्कार? जब अब्दुल कलाम जी राष्ट्रपति के पद पर थे तब कुछ छात्रों ने उसका साक्षात्कार लिया। टेसी थॉमस का साक्षात्कार किसने लिया? टेसी थॉमस का साक्षात्कार इंडिया टुडे साप्ताहिक पत्रिका के साक्षात्कारकर्ता ने लिया। एपीजे अब्दुल कलाम ने बाल मजदूरी को समाप्त करने के लिए क्या उपाय बताए? क्या बताए? बच्चा स्वयं अपनी पढ़ाई जारी रखने में रुचि दिखाए और दूसरा माता पिता को शिक्षित करके और तीसरा बच्चों से काम लेने वाले मालिकों में आत्मनियंत्रण की प्रवृत्ति का विकास करके। ये तीन बताइए आप, बताइए। और है चौथा प्रश्न, टेसी थॉमस की स्कूली पढ़ाई कहाँ हुई? उन्हें किन विषयों में रुचि थी? कहाँ हुई टेसी थॉमस जी का पढ़ाई? अलप्पुझा, केरला में स्थित अलप्पुझा में हुई। और और उनके कौन कौन से विषय पसंद हैं? गणित और विज्ञान, ये दोनों विषय में रुचि थी। निम्नलिखित पंक्तियों की व्याख्या कीजिए। सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार उन्मूलन के लिए व्यापक आंदोलन की आवश्यकता है। अब्दुल कलाम जी ने उत्तर दिए थे इस प्रकार, सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार उन्मूलन के लिए అవినీతి పోగొట్టడం కోసం ఆందోళన బాగా చేయాలి అనేటటువంటి విషయాన్ని తెలియజేశారు. తర్వాత दूसरा है, सच्चे अर्थों में वे देश के ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के आदर्श हैं। ఇది टेसी थॉमस जी ने कहा था इस विषय यह वाक्य।
केवल भारत देश के लोगों के लिए नहीं, पूरे विश्व के लिए वे आदर्श हैं बोल के इस प्रकार कहे थे। और है गद्यांश पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको मालूम है आपके एग्ज़ाम पेपर में एक पठित गद्य आता है और दूसरा अपठित गद्य। यहाँ पर देखिए अपठित गद्य हैं। विज्ञान की भी एक भाषा होती है। यदि आप ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा कि किस तरह ऋतुएं बदलती रहती हैं, किस तरह किसी बीज से नन्हा पौधा निकलता है, किस तरह पानी पर कागज़ की नावें तैरती हैं, किस तरह पक्षी उड़ते हैं, किस तरह तितली फूल का रस पीती हैं, किस तरह गुब्बारा हवा से फूलता है। चारों ओर विज्ञान ही विज्ञान है। विज्ञान किताबों में कम, आपकी समझ में ज़्यादा बसता है। इसलिए इसीलिए जानने की इच्छा हमेशा रहनी चाहिए। जो जानने की इच्छा नहीं रखता वह किताबें पढ़कर भी कुछ नहीं सीख सकता। ओके बच्चों, आपके समझ में आया? इसके बारे में एक बार मैं बताऊंगी। विज्ञान की भी एक भाषा होती है। విజ్ఞాన్ సైన్స్ కూడా ఒక భాష లాంటిది। यदि आप ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा। आ, इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, हमारे अड़ोस पड़ोस के प्रकृति में आ, जो भी हैं उसे ध्यान से देखना चाहिए। जो विज्ञान के विषय है ध्यान से देखना चाहिए और तब आपको पता चलेगा क्या है, कैसे हो रहा है। इस प्रकार के प्रश्न आपके मस्तिष्क में उठते हैं, उनके जवाब के लिए आप कोशिश करेंगे। एक बार देखिए, यदि आप ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा क्या है, ऋतुएं बदलती रहती हैं, किस तरह ఋతువులు ఎలా మారుతున్నాయి, కిస్ తరహ కిసి బీజ్ సే నన్హా పౌదా నికల్తా హై, ఏ విధంగా ఒక చిన్న విత్తనంలోంచి చిన్న చిన్న మొలకలతోటి మొక్క వస్తుంది. కిస్ తరహ పానీ కా కాగజ్ అంటే వాటర్లో ఏ విధంగా కా-, కాగితంతో చేసినటువంటి పడవలు వెళ్తున్నాయి, తేలుతున్నాయి. కిస్ తరహ పక్షి ఉడితే హై, పక్షులు ఎలా ఎగురుతున్నాయి. కిస్ తరహ తిల-, తితలి ఫూల్ కా రస్ పీతి హై, బటర్ఫ్లై తితలి ఏ విధంగా ప-, పూలల్లో ఉన్నటువంటి రసాన్ని స్వీకరిస్తుంది, తాగుతుంది. కిస్ తరహ గుబ్బారా హవా సే ఫూల్తా హై అంటే గాలి బుడగ ఏ విధంగా బెలూను గాలితోటి నింపగానే ఇలా ఉబ్బుతుంది కదా, ఎలా జరుగుతుంది అలా. అంత చారం ఓరు విజ్ఞాన హి విజ్ఞాన హై, ఎటు చూసినా కూడా మనకి సైన్సే కనపడుతుంది. కితాబోం మే కమ్ ఆప్కి సమజ్ మే జ్యాదా బస్తా హై, మన పుస్తకాల కంటే కూడా మన చుట్టుపక్కల ఉన్నటువంటి ప్రకృతిలోనే మనకు చాలా సైన్స్ ఉంది. ఇదంతా కూడా తెలుసుకోవడానికి మనం చాలా ఇంట్రెస్ట్ చూపించాలి. ओके बच्चों, इसके भी नीचे तीन प्रश्न दिए गए हैं, उन तीन प्रश्नों को आप, अ, अनुच्छेद पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और देखिए यहाँ पर अभिव्यक्ति सृजनात्मकता, कलाम के विचार में आदर्श छात्र के गुण क्या है? और दूसरा प्रश्न जो है, टेसी थॉमस के जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है? और आ में दो प्रश्न हैं, इन प्रश्नों के उत्तर आठ दस पंक्तियों में लिखिए। अच्छे नागरिक बनने के लिए कौन से गुण होने चाहिए? अच्छे नागरिक के लिए कौन से गुण होना चाहिए? पहला तो अपने प्रति ईमानदारी और दूसरों के प्रति आदर का गुण होना चाहिए। सामाजिक समस्याओं के प्रति जागरूक होना चाहिए। सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार उन्मूलन के लिए नागरिकों को आगे कदम बढ़ना बढ़ाना चाहिए। साक्षरता को बढ़ाना चाहिए। सभी लोग कम से कम पांच महिलाओं को शिक्षित करना चाहिए और दूसरों के प्रति आदर भाव के गुण को अपनाना चाहिए। हर नागरिक को सच्चाई तथा ईमानदारी से रहना चाहिए। खूब परिश्रमी होना चाहिए। अपने जीवन में सबसे पहले एक लक्ष्य को बनाना चाहिए, फिर उसे प्राप्त करने की ओर कदम बढ़ाना चाहिए। नैतिक मूल्यों को ग्रहण करना चाहिए। अधिक से अधिक पौधे लगाना चाहिए। पूरे अच्छे नागरिक के गुण हैं। और टेसी थॉमस अब्दुल कलाम को अपना आदर्श क्यों मानती हैं? क्यों मानती हैं टेसी थॉमस? क्योंकि वे केवल भारत देश के लिए नहीं, पूरे विश्व के लिए आदर्श योग्य हैं। इसीलिए टेसी थॉमस जी अब्दुल कलाम को अपना आदर्श मानती हैं। और भी आपके विचार भी जोड़कर लिखिए। और ई में प्रश्न है, किसी एक साक्षात्कार को उचित शीर्षक देते हुए निबंध के रूप में लिखिए। यहाँ पर हमने साक्षात्कार पढ़े थे, उस साक्षात्कार को निबंध के रूप में, निबंध का अर्थ क्या है? వ్యాసం, వ్యాసం లాగా రాయాలి। एपीजे अब्दुल कलाम के विचार आदर्श योग्य हैं। इन विचारों को अमल में लाने के लिए आप क्या करेंगे? अब्दुल कलाम जी के आदर्शों को आदर्श व्यक्ति हैं, उनके विचारों को अमल में लाने के लिए आप क्या करेंगे? उत्तर लिखिए। और बा, बाद में भाषा की बात, भाषा की बात देखिए यहाँ पर कोष्टक पे दी गई सूचना पढ़िए और उसके अनुसार कीजिए। प्रतिभा, परिश्रम, छात्र, शिक्षा, पर्याय शब्द लिखिए। यहाँ देखिए आपके उत्तर भी मिल जाएंगे। प्रतिभा, प्रतिभा का अर्थ है यहाँ कौशल, निपुण, नैपुण्य, निपुणता। परिश्रम का अर्थ है मेहनत, श्रम। और छात्र का अर्थ है विद्यार्थी, शिष्य। ओके बच्चों, शिक्षा का अर्थ है विद्या, पढ़ाई। और यहाँ पर वाक्य प्रयोग भी दिया गया है, वाक्य प्रयोग भी आप पढ़ सकते हैं। हर व्यक्ति में कोई ना कोई प्रतिभा होती है। परिश्रम, परिश्रम का फल मीठा होता है। छात्र, राम एक अच्छा छात्र हैं। शिक्षा, जीवन में शिक्षा का बड़ा महत्व है। और दूसरा है संभव, ज्ञान, बढ़िया, साकार, इन शब्दों का विलोम शब्द। संभव का विलोम शब्द है असंभव और ज्ञान का विलोम शब्द अज्ञान, बढ़िया का विलोम शब्द घटिया, साकार का विलोम शब्द सा, साकार का विलोम शब्द है निराकार। वाक्य प्रयोग, असंभव कार्य परिश्रम से संभव होते हैं, ज्ञान से अज्ञान मिटता है। यह देखिए बच्चों, रेखांकित शब्द देखे तो आपको मालूम हो जाएगा। दुकान में बढ़िया तथा घटिया हर तरह का माल था। किसी के लिए भगवान साकार है तो किसी के लिए निराकार। ओके बच्चों, और है छात्रा, छुट्टी, पौधा, बात, इनका वचन बदलिए। ओके, एक वचन, बहुवचन। छात्रा, छात्राएं, छुट्टी, छुट्टियां, पौधा, पौधे, बात, बातें। कक्षा में छात्राएं अधिक थी। गर्मी की छुट्टियां बड़ी मज़ेदार थी। पौधे लगाने से पर्यावरण में संतुलन बना रहता है। ग्रंथालय में बातें करना मना है। और देखिए बच्चों, आ सूचना पढ़िए, उसके अनुसार कीजिए। निर्धन विद्यालय संधि विच्छेद कीजिए। निर्धन का संधि विच्छेद करने से क्या होता है? निह प्लस धन विसर्ग संधि। संकल्प सम प्लस कल्प व्यंजन संधि। और है सुबह शाम युवा शक्ति समास पहचानिए। सुबह शाम, सुबह और शाम द्वंद्व समास। युवा शक्ति, युवा की शक्ति तत्पुरुष समास। और है रेखा के शब्दों पर ध्यान दीजिए और इन्हें समझिए।
राष्ट्रपति कार्यकाल के दौरान कुछ बालकों ने उनका साक्षात्कार लिया था। यह रेखांकित शब्द जो है कार्यकाल, कुछ उनका। यह देखिए कार्यकाल तो संज्ञा है पुंलिंग, कुछ विशेषण अनिश्चयवाचक सर्वनाम, उनका पुरुषवाचक सर्वनाम। ओके बच्चों, दूसरा वाक्य है निरंतर प्रयत्नशील रहते हुए सबसे बढ़िया काम करने की ओर बढ़ते रहे। यहाँ पर रेखांकित शब्द है निरंतर, बढ़िया और की ओर। निरंतर शब्द तो क्रिया विशेषण है, बढ़िया तो विशेषण और की ओर संबंध वाचक। और ई रेखांकित शब्दों के स्थान पर कोष्टक में दिए गए शब्दों का प्रयोग कर वाक्य बनाइए। तो यहाँ एक छात्र होने के नाते आप जिस कक्षा में भी पढ़ते हो उसमें आगे बढ़ने के लिए खूब परिश्रम करें। इस वाक्य में छात्र, कक्षा, ये इन दो शब्दों के नीचे रेखांकित किया गया है। उन शब्दों के स्थान पर नागरिक देश, खिलाड़ी खेल, कलाकार कला, अध्यापक विषय, परीक्षार्थी परीक्षा, इन शब्दों को रखकर वाक्य को बनाना पड़ता है। एक बार एक वाक्य देखिए। एक नागरिक होने के नाते आप जिस देश में भी रहते हो उसमें आगे बढ़ने के लिए खूब परिश्रम करें। और दूसरा वाक्य, एक खिलाड़ी होने के नाते आप जिस खेल में भी खेलते हो उसमें आगे बढ़ने के लिए खूब परिश्रम करें। एक कलाकार होने के नाते आप जिस कला में भी प्रवीण हो उसमें आगे बढ़ने के लिए खूब परिश्रम करें। एक अध्यापक होने के नाते आप जिस विषय में भी सक्षम हो उसमें आगे बढ़ने के लिए खूब परिश्रम करें। एक परीक्षार्थी होने के नाते आप जिस परीक्षा में भी बैठते हो उसमें आगे बढ़ने के लिए खूब परिश्रम करें। और है बच्चों परियोजना कार्य। किसी एक वैज्ञानिक के बारे में जानकारी संकलित कीजिए। समझ में आई बच्चों? किसी एक वैज्ञानिक के बारे में, वैज्ञानिक बोले तो శాస్త్రవేత్త, ఎవరైనా ఒక శాస్త్రవేత్త గురించి మీరు వివరాలు సేకరించి ప్రాజెక్ట్ వర్క్గా చేయండి. ओके बच्चों, समझ में आई क्या यह पाठ? कैसा लगा? अच्छा है ना? आप भी अच्छे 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 लक्ष्य बनाकर उसके लिए खूब कोशिश कीजिए, मेहनत करिए, अच्छे लक्ष्य को प्राप्त कीजिए। धन्यवाद बच्चों।